Hello friends, welcome back to Darpan Boutique. तो कैसे हैं आप सभी? आज हम बनाने वाले हैं आपकी ही डिमांड पर Drapping skirt. और Drapping skirt हम बनाएंगे Without Dummy, क्योंकि डमी पे तो सब लोग बना लेते हैं पर सभी के पास तो डमी अवेलेबल नहीं होती है। आप लोग ने तो अपने घर में डमी नहीं लेके रखी है, इसलिए हम Without Dummy बनाएंगे ताकि आप लोग भी घर में बिना डमी के बना सको। और ये Drapping skirt आप लोगों की डिमांड पर ही हम बना रहे हैं। हमारी एक प्यारी सी सब्सक्राइबर ने हमें एक फोटो भेजा था, वो है ये वाला फोटो। इस टाइप का उनको Drapping skirt सीखना था मुझसे, तो आज हम इसी को बनाने वाले हैं। और ये वाला जो Drapping skirt हम बना रहे हैं ये बनने के बाद कुछ इस टाइप का लगने वाला है। तो देख लीजिए, बिल्कुल हमने सेम टू सेम बनाया है ना, और कितना सुंदर लग रहा है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। इस स्कर्ट को बनाना बहुत ही ईजी है, बिल्कुल भी टफ नहीं होता है, और मैं तो आपको और भी इजी तरीके से बताऊंगी। और इसकी प्लिट्स देखिए कितनी बढ़िया इसकी लगने वाली है प्लिट्स, और आगे से अप रहेगा, पीछे से डाउन रहेगा, और कुछ इस टाइप का मस्त सा लगने वाला है। इसको बनाने के लिए आपको मेजरमेंट चाहिए सिर्फ तीन, फ्रंट की लेंथ, बैक की लेंथ एंड आपकी वेस्ट का मेजरमेंट। फ्रंट साइड की लेंथ 24 इंच है, बैक साइड की जो लेंथ है वो है 38 इंच की। आपको जितनी लेंथ चाहिए आप अपनी ले लीजिए। जो मेरी कमर है वो है 28 इंच की। तीन ही मेजरमेंट से ये स्कर्ट बन जाएगा। आप अपना मेजरमेंट ले लीजिए और चलिए करते हैं बनाना स्टार्ट। इस Drapping skirt को बनाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है सवा दो मीटर और सभी साइज के लिए ये फैब्रिक एकदम बराबर है। अगर आपका साइज ज्यादा है और आपको प्लिट्स भी ज्यादा चाहिए तो आपको फैब्रिक ज्यादा लेना पड़ेगा। बाकी अगर आपको नॉर्मल चाहिए तो इसमें आराम से बन जाएगा। और ये फैब्रिक लंबाई में तो सवा दो मीटर है और इस फैब्रिक की विड्थ जो है वो 40 इंच की है। सबसे पहले हमें कटिंग करना है इसमें बेल्ट की पट्टी। तो यहाँ एक कॉर्नर से इस फैब्रिक को डबल कर लेंगे, यहाँ से फैब्रिक को सीधा करने की एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और 4 इंच पर निशान लगाएंगे और 4 इंच का निशान यहाँ से भी लगा देंगे और एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। इसी लाइन के ऊपर से कटिंग कर देंगे। मेरे साइज में ये एक पट्टी आराम से हो जाएगी। अगर आपका साइज ज़्यादा है तो आप यहाँ से एक पट्टी और निकाल सकते हैं, या फिर हमारा बाद में थोड़ा सा फैब्रिक बचेगा तो उसमें से भी आप पट्टी में थोड़ा सा जॉइंट लगा सकते हैं। ये तो हो गई हमारी बेल्ट की पट्टी। तो यहाँ से इसको डबल कर लेंगे। ये हमारी सवा इंच हो गई बुकरम की चौड़ाई और इतना फैब्रिक एक्स्ट्रा हो जाएगा अंदर सिलाई के लिए। यहाँ से एक पट्टी निकालने के बाद अब इस फैब्रिक को हमें डबल कर लेना है। यहाँ से ये फैब्रिक सीधा है, राइट वाली साइड से राइट वाले किनारे को मिलाते हुए इस फैब्रिक को हम डबल कर लेंगे। डबल करके इस तरह से रख लेना है। मैं आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, इस स्कर्ट को बनाना सीखने के लिए आपको वीडियो को बिना स्किप करे देखना पड़ेगा, तभी आप इसको बना पाएंगे। सबसे पहले तो किनारी कटिंग करके अलग कर देंगे, क्योंकि किनारी मुझे नहीं चाहिए इसमें। किनारी को कटिंग करके अलग कर देना है। यहाँ पर सेंटर का एक कट लगा देंगे। ये हमारा बैक साइड का सेंटर रहेगा। किनारी कटिंग कर दी, सेंटर का कट लगा दिया। अब यहाँ सेंटर से इंची टेप को रखना है और कमर का निशान लगाना है। तो कमर है हमारी 14 इंच की, 14 मतलब 28 की है, तो 28 का आधा कर लेंगे तो हो जाएगा 14 इंच। 14 इंच पर निशान लगा देंगे और आधा इसलिए किया है क्योंकि ये फैब्रिक डबल में रखा है, तो 14 यहाँ का और 14 नीचे का, तो हो गया 28 इंच। अब हमें यहाँ से इस तरह से इंची टेप को रखना है, इतना यहाँ पर सिलाई में चला जाएगा और यहाँ से एक इंच का बेल्ट ऊपर अलग से आ जाएगा, तो एक इंच उसका छोड़ देंगे और यहाँ से जाएंगे। हमारे स्कर्ट की लंबाई 38 इंच है तो 38 पर निशान लगा देंगे और एक इंच सिलाई मार्जिन अलग से ऐड कर लेंगे। बैक साइड के सेंटर के कट से बैक साइड की हमने लंबाई लगा दी है, तो ये हो गई बैक साइड की लेंथ। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे यहाँ से तो फैब्रिक खत्म हो गया, अगर आपकी लंबाई ज़्यादा है 38 से 40 है या 41, 42 है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको बड़ी विड्थ का फैब्रिक लेना पड़ेगा, जो 44 इंच विड्थ वाला फैब्रिक आता है वो लेना पड़ेगा, तब आपकी यहाँ लंबाई आ पाएगी। इस वाले में 40 इंच तक का स्कर्ट बन जाएगा, जिसकी लंबाई 40 होगी उसका बन जाएगा, जिसका 40 से ज्यादा होगी ना लंबाई उसको बड़ी विड्थ का फैब्रिक लेना पड़ेगा। तो अभी हमने कमर का निशान लगा दिया, बैक साइड की लंबाई का निशान लगा दिया, अब हम लगाएंगे फ्रंट साइड की लंबाई का निशान। ये जो बैक साइड की लंबाई का फाइनल निशान है, यहीं से हम सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। लंबाई का जो हमने निशान लगाया है यहाँ से इंची टेप को रखना है, ये हमारी लंबाई का यहाँ से आएगा, इतना फोल्ड होने में चला जाएगा। तो यहाँ से हमें इंची टेप को रखना है 24 इंच पर, क्योंकि फ्रंट साइड की लेंथ हमारी 24 इंच की है। और ऊपर साइड जाएंगे और ऊपर साइड हमें निशान लगाना है यहाँ पर। तो ये हो गया हमारा लंबाई का निशान, एक इंच माइनस, और ये आधे इंच जो ऊपर निशान लगाया है इतना हमारा सिलाई में चला जाएगा और यहाँ से इतना एक इंच का हमारा बेल्ट आ जाएगा। अब यहाँ से बेल्ट लगा के बेल्ट के साथ ये देखिए ये लंबाई हो जाएगी हमारी 24 इंच की और यहाँ पर एक इंच ये सिलाई मार्जिन हो जाएगा नीचे फोल्ड होने का, तो एकदम लंबाई हमारी फिक्स हो जाएगी। तो ये हो गया हमारी लंबाई का फाइनल निशान। अब यहाँ से लेके यहाँ तक इस फैब्रिक को मेजर करेंगे, ये आ रहा है हमारा 14 इंच का, तो यहाँ से ऐसे इंची टेप को घुमाते जाएंगे और 14 इंच पर निशान लगाते जाएंगे। इसके बाद ये वाला जो निशान है यहाँ से इसको इस तरह से मिलाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा कमर वाला निशान है। अगर आपका कमर का साइज ज़्यादा हो तो आपका निशान यहाँ पे भी आ सकता है और यहाँ पर भी आ सकता है। और कमर वाले निशान को आपको इस तरह से इस वाले निशान से मिला देना है, ये देखिए ऐसे। अब इसकी हम यहाँ से कटिंग कर देंगे। इसके बाद ये वाले फैब्रिक की हमें कटिंग करना है, सिर्फ एक फैब्रिक की, सिर्फ ऊपर वाले की, नीचे वाले की कटिंग नहीं करना है। हम इसकी यहाँ से ऐसे डायरेक्टली भी कटिंग कर सकते हैं और अगर आपको लग रहा है कि नीचे वाला फैब्रिक नहीं आ जाए तो आप इसको यहाँ से हटा दीजिए। ये देखिए ऊपर वाले फैब्रिक की कटिंग हमने कर दी है, नीचे वाले की अभी नहीं की है। अभी एक पार्ट की कटिंग हो चुकी है, दूसरे वाले की करेंगे। अब ये वाला जो पार्ट है यहाँ से हमें लगाना है 2.5 इंच पर निशान, और ये सभी के लिए फिक्स है, ये सबको 2.5 इंच पर लगाना है। अब ये वाले निशान को यहाँ पर इस तरह से मिला देंगे।
इसके बाद ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसको हमें खींचना है और यहाँ लेके आना है, यहाँ पर, और इन दोनों को यहाँ पर मिला देना है। इसको यहाँ से मिला दिया। अब ये हल्का सा कोना बाहर निकल गया है तो इसको हम थोड़ा सा कटिंग कर देंगे। इसके यहाँ से लेके यहाँ तक की विड्थ ढाई इंच है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक ये एकदम बराबर हो गया है। अब यहाँ से हमें इसको कटिंग करके इसकी लेंथ को बराबर करना है, तो इसको इस तरह से लेंगे, ऐसे राउंड करते हुए। तो अब नीचे की कटिंग करने के साथ ही हमारी Drapping skirt की कटिंग तो कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अब इसकी स्टिचिंग कर लेते हैं। और जितना इजी इसको कटिंग करना था उतना ही इजी इसको स्टिच करना भी है। तो यहाँ से इसको ओपन कर लेना है। ये वाला फैब्रिक सीधा है, यहाँ से इस फैब्रिक को यहाँ से इस तरह से घुमाएंगे और इसको उल्टे वाले कपड़े को ऊपर करके रखेंगे। ये अभी यहाँ से रॉन्ग है फैब्रिक की और ये राइट वाली साइड नीचे चली गई है और ये यहाँ से ऐसे आएगा। तो ये वाला फैब्रिक यहाँ पर आ जाएगा और ये वाला फैब्रिक यहाँ पर आ जाएगा। तो अब ये बैक साइड से पलट के आया है, ये वाला जो फैब्रिक है ये हो गया हमारा सीधा और नीचे वाला हो गया उल्टा फैब्रिक, तो एकदम सही बनेगा। इस तरह से हम इसको बनाएंगे। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो स्टिचिंग कैसे करनी है, कटिंग तो आप लोगों ने समझ ली है, अब स्टिचिंग समझिए कैसे करेंगे। पहले फैब्रिक को समझ लीजिए कि कैसा कैसा है। ये देखिए, यहाँ से है गोलाई वाला जो हमने गोलाई से कटिंग किया था, और यहाँ से है ढाई इंच वाला जो हमने यहाँ से ढाई इंच एक्स्ट्रा कटिंग किया था। अब ये जो सेंटर वाला कट है जो हमने बैक साइड लगाया था, इसको लेना है और यहाँ पर इंची टेप को रखना है। आपकी जितनी भी कमर है उसको ऐसे हाफ कर लीजिए। 28 है मेरी, तो मैंने 28 का हाफ किया तो आया 14 इंच। यहाँ पे 14 इंच पे मैंने इंची टेप को रखा और यहाँ पर निशान लगा दिया। अब इसके बाद यहाँ से हमें लगाना है तीन तीन इंच पर निशान। ये जो कमर है ये आपकी कम ज़्यादा हो सकती है। ये जो हम तीन इंच पर निशान लगा रहा है ये हम प्लेट्स बनाने के लिए लगा रहे हैं, तो सभी को ये निशान तीन इंच पर ही लगाना है। अगर आपको प्लेट्स का साइज़ बड़ा रखना है तो आप साढ़े तीन से चार इंच कर सकते हैं। तो यहाँ से लेके पूरे लास्ट तक तीन तीन इंच पर निशान लगा देना है। ये जो फर्स्ट वाला निशान है यहाँ से ऐसे नाखून रखेंगे और इसको इस साइड ऐसे पलट देंगे। अब यहाँ पर रखना है और इसको ऐसे पलटना है। अब ये नेक्स्ट लेकर आएंगे, इसको भी इसी के ऊपर रख लेंगे। अब ये फिर नेक्स्ट लेकर आएंगे, फिर इसको इसके ऊपर रख देंगे। अब यहीं पे हम इसको ऐसे ही पकड़े रहेंगे और इस पे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर ये जो फैब्रिक एंड हो रहा है, यहाँ से ये लास्ट वाली जो प्लेट है इसको छोड़ देना है। इस तरह से ले लेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। इस वाले फैब्रिक को हमने इसीलिए छोड़ दिया है क्योंकि अभी तो ये वाला जो फैब्रिक है यहाँ से मेरा तो एकदम परफेक्ट आ रहा है, यहाँ से प्लेट्स एकदम बराबर आ गई है और आधे इंच फैब्रिक बच गया है सिलाई मार्जिन के लिए। पर हो सकता है आपका फैब्रिक फिक्स ना आए, हो सकता है आपका यहीं पर एंड हो जाए या हो सकता है यहाँ तक हो जाए या यहीं तक रह जाए, इसलिए हमने इस वाली प्लेट को छोड़ दिया है ताकि आप लोगों को दिक्कत ना पड़े। अभी मैं आपको बताऊंगी कि इसको कैसे अटैच करना है। अभी हमने यहाँ पर प्लेट्स बना दी हैं। अब यहाँ पर जो प्लेट्स बनाई हैं, यहाँ से इन प्लेट्स को और जो बैक साइड हमने कट लगाया था इनको इस तरह से दोनों को मिलाना है और मिला के यहाँ पर एक कट दे देंगे। ये हमारा यहाँ का कट हो गया इस साइड का, और यहाँ पर हमने इस साइड कट इसीलिए लगाया क्योंकि यहाँ पर हम जिप लगाएंगे। अब यहाँ पर जिप लगाने के लिए ये जो हमारी साइड से कटिंग में से गोलाई में से फैब्रिक निकले थे, इसमें से हमने साढ़े सात इंच लंबी और तीन इंच चौड़ी एक पट्टी निकाल ली है। इसमें हम जिप अटैच करेंगे। इस पट्टी को यहाँ से ऐसे पतला पतला फोल्ड कर देंगे। यहाँ पर हमने सेंटर की लाइन तो पहले से ही बना ली थी, अगर आपने नहीं भी बनाई है तो इसको यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और इस तरह से बना देना है। अब ये प्लेट्स के बाद जो हमने कट लगाया था, यहाँ से इसको लेना है और ऐसे सामने रख लेना है। इस पट्टी के ऊपर सिक्स इंच पर निशान लगा देना है। सेंटर से यहाँ पर हमें एक लाइन जितना, ये जो इंची टेप होता है ना, इन, इंची टेप की यहाँ से लेके ये जो एक लाइन होती है ना, इतना हमें इसमें दबाना है और सिलाई लगाकर इस पट्टी को यहाँ पर अटैच करेंगे। और यहाँ से वी जैसी नोक बनाना है, तो कट कर दिया। कट करने के बाद ये जो मार्जिन है वो इसी साइड रहेगा और इस पट्टी को भी इसी साइड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ से इसको पलट देंगे, पलट के पूरे फैब्रिक को अंदर कर देंगे और इसमें कच्ची सिलाई लगाएंगे। कच्ची सिलाई इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि बाद में हमें इस सिलाई को निकाल देना है। तो जिप को अटैच करने के लिए यहाँ पर हमने पट्टी लगा दी है। यहाँ पर इस तरह से हमारी ये जिप अटैच होगी, वो हम बाद में करेंगे जब हम बेल्ट लगा देंगे उसके बाद। तो जिप के लिए स्ट्रिप हमने इसमें लगा दी है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर इस साइड प्लेट्स बनानी है। तो ये फैब्रिक की बैक वाली साइड है और ये फैब्रिक की फ्रंट वाली साइड है। तो यहीं से हम बनाना स्टार्ट करेंगे। ये वाला जो हिस्सा है ना, ये हमारा कमर वाला हिस्सा है। यहाँ से आधे इंच सिलाई मार्जिन का छोड़ देना है। आधे इंच पर निशान लगाएंगे, यहाँ से हमारा बेल्ट अटैच होगा, तो आधे इंच छोड़ दीजिए। इसके बाद यहाँ से इस तरह से प्लेट बनानी है आपको, और प्लेट की गहराई जो है एक इंच रखनी है। यहाँ से लेके यहाँ तक ये एक इंच गहरी होना चाहिए। बनाया और यहीं पर पिन लगा देंगे। फिर दूसरी प्लेट लेना है, उसकी गहराई भी हमें एक इंच रखनी है और यहाँ से हमें थोड़ा सा गैप रखना है, पूरा ऊपर तक नहीं लेके आना है, थोड़ा सा गैप रख देना है। ये बन गई हमारी दूसरी वाली प्लेट। अब यहीं से तीसरी बनाएंगे। अब यहीं से हम फोर्थ वाली प्लेट भी बना देंगे। साइज सभी प्लेट्स का सेम रखना है आपको। और यहाँ पर इस तरह से पिंस लगाते जाइए और प्लेट्स को बनाते जाइए।
और ये बन गई हमारी लास्ट वाली प्लेट। अब हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। अब इसमें ये हमारी कमर वाला हिस्सा है, ये भी हमें कमर में ही ज्वाइन करना है, तो ऐसे तो ये ज्वाइंट हो नहीं सकता है। तो हम क्या करेंगे, पहले तो इन पिंस को हटा देना है। अब यहाँ से ये राउंड है और यहाँ से स्ट्रेट है, तो इसको हमें यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक स्ट्रेट करना है। तो यहाँ से इसको इस तरह से लेंगे और ऐसे कटिंग करेंगे। ये देखिए, ये मिला दिया हमने इसको। अभी प्लेट्स हमारी जमी हुई हैं, यहीं पर स्टिच लगा देंगे। अब ये वाला जो पार्ट है ये हमारा सीधा है और ये देखिए ये पट्टी भी लगाई है तो इससे भी पता चल रहा है। अब यहाँ से आएंगे और इस वाले पार्ट को यहाँ पर लेकर आएंगे और इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे और यहाँ से लेके पूरे नीचे तक इसमें सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। अब इसको पहले सीधा कर लेते हैं। ये हो गया है सीधा, ये जिप वाला ये साइड में आ जाएगा और ये कुछ ऐसा बन रहा है। और अभी ये सेंटर की जो सिलाई है ऐसे ही रहेगी और इसको हम इसके ऊपर ऐसे पलट देंगे, ये देखिए, और इसके ऊपर फिर से सिलाई लगा देंगे। तो अब ये वाली प्लेट्स और ये वाली प्लेट्स एकदम सामने आ जाएंगी ऐसे। अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा है तो इसको हम यहाँ ऐसे इसके ऊपर ऐसे लेंगे बराबरी से कि ये एकदम बराबर दिखे, तो यहाँ पर ऐसे थोड़ा सा बाहर चला जाएगा, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर बराबर आना चाहिए, ऊपर सही दिखना चाहिए। ये हमने अपनी कमर के नाप से आधे इंच बड़ा पेस्टिंग वाला बुकरम ले लिया है और इसकी लंबाई सवा इंच की है। यहाँ से इसको रखना है आधे इंच फैब्रिक छोड़कर और यहीं पर इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर इसको हमने पेस्ट कर दिया। अब इसको हम फोल्ड करेंगे इसी के ऊपर। अब इसको यहाँ से एक बार और पलट देंगे और इस पर प्रेस लगा देंगे। अब यहाँ से आधे इंच मार्जिन रखेंगे, जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो रहा है इसकी हम कटिंग कर देंगे और यहाँ से भी कटिंग करके हटा देंगे। कटिंग होकर पेस्टिंग वाली बेल्ट की पट्टी रेडी है। तो बेल्ट को अटैच कैसे करना है, ये स्कर्ट हमारा भी सीधा है और यहाँ जिप वाली साइड से ये खुला हुआ है। ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसको हम यहाँ ऐसे उल्टा करके रख लेंगे और बेल्ट को भी हम उल्टा करके रखेंगे, मतलब जो पट्टी है ये हमें ऊपर दिखना चाहिए। और इसको इस तरह से खोलेंगे और यहाँ से जो सिलाई मार्जिन है उसको तो छोड़ ही देना है आपको, और आधे इंच यहाँ से बुकरम को बाहर निकाल देना है और यहाँ से सिलाई लगाकर इसको अटैच करेंगे।
ये जो बैक साइड का सेंटर का कट है, यहाँ से थोड़े पहले हम इसको बाहर निकाल देंगे और यहाँ से इस वाली साइड से और यहाँ से रखेंगे अब इसको और इसमें सिलाई लगा देंगे। तो अब देखिए यहाँ पर थोड़ा फैब्रिक एक्स्ट्रा हो रहा है, तो इसकी हमें यहाँ पर छोटी-छोटी प्लेट्स बना देनी है। ये जो बैक साइड का सेंटर का कट है यहीं पर बनानी है इन प्लेट्स को। ये देखिए बैक साइड हमने प्लेट्स भी बना दी हैं। अब यहाँ से इसको ऐसे पलटी करेंगे, पलटी करके यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, पलट के सीधा कर देंगे, कॉर्नर को बाहर निकाल देंगे। अब इस वाली साइड जाएंगे, इस वाली साइड भी इसको यहाँ से ऐसे पलटी करेंगे, इस पर सिलाई लगाएंगे, इसको भी पलट के सीधा कर देंगे। अब इसको पलट के सीधा करने के बाद यहाँ से ऐसे बराबर मिलाएंगे और इसको अटैच करेंगे। ये लगा दिया हमने। अब यहीं पर बेल्ट लगाने के बाद यहाँ पर जो खुला हुआ हिस्सा है यहाँ पर जिप अटैच करेंगे। जिप को चेक कर लेना है। चेक करने के बाद यहाँ से इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके यहाँ से थोड़े से अंदर से रखेंगे। ये जो यहाँ से आधे इंच जो एक्स्ट्रा बेल्ट रखा है इसको तो छोड़ ही देना है, पर इसके भी थोड़े से अंदर से रखना है कि ये दिखना नहीं चाहिए। यहाँ से ऐसे उल्टा करके रखेंगे और फ्रंट वाली साइड से सिलाई लगाएंगे। यहीं से जिप को ओपन कर देंगे, एक्स्ट्रा जिप को फोल्ड कर देंगे। जितने भी एक्स्ट्रा थ्रेड हैं इनकी कटिंग कर देंगे। जो हमने पहले रफ स्टिच लगाई थी इसको निकाल देना है कच्ची सिलाई को। इसके बाद जिप को करेंगे क्लोज। ये क्लोज करने के बाद ये जो एक्स्ट्रा बेल्ट है यहाँ पर दो हुक लगा देंगे और यहाँ पर आई बना देंगे इसी के बराबरी से। जो ब्लाउज वाले हुक आई होते हैं वही नॉर्मल लगाना है। Dropping skirt हमारा ऊपर से पूरा रेडी है। अब इसके बाद ये जो नीचे वाला पार्ट है इसमें हम पूरे में पीको कर लेंगे। पीको सिलाई जो आपको पसंद हो आप वो कर लीजिए, पर हमें जो फोटो भेजा गया था इसमें पीको है तो हम इसमें पीको कर लेंगे। पीको होने के साथ ही हमारा Drapping skirt बनके रेडी हो गया है। पीको भी बड़ी आ गई है और नीचे का जैसा पैटर्न था सेम टू सेम मैंने अपने हिसाब से पूरा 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 हंड्रेड परसेंट कोशिश की है कि सेम टू सेम बन जाए और मुझे लग भी रहा है कि हाँ सेम के सेम ही बना है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइए कि सेम बना है या नहीं बना है। तो चलिए अब मैं आपको इसको वेयर करके दिखाती हूँ।
तो इस वाले Drapping skirt को मैंने वेयर कर लिया है और इसका लुक कुछ इस टाइप का आया है। जैसा हमारा फोटो में दिख रहा था सेम टू सेम वैसा ही बना है। ये रही इसकी सामने वाली प्लेट्स इस वाले साइड के पार्ट की, ये रही इस वाले साइड के पार्ट की प्लेट्स और ये रही हमारी साइड की जिप और ये रहा इसका बैक साइड का लुक। तो जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपको इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।